Hello beautiful people, hope you guys are doing absolutely fine. Welcome to the channel. So guys, ये मेरी पहली वीडियो है इस टॉपिक के बारे में और ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और फुल ऑफ नॉलेज है, क्योंकि मैं भी जब cyprus आया था तो मुझे भी इस टॉपिक की इस इस नॉलेज के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। So guys, what is the difference between North Cyprus and South Cyprus, ये हमारा आज का टॉपिक है। सो, जो north cyprus है वो Turkish Republic of North Cyprus है, जो south cyprus है वो रिपब्लिक ऑफ cyprus है। अब मैं अभी आप बताता हूँ ये फ़र्क क्या है। सो, जब मैं यहाँ cyprus में आया आ रहा था तो जब मैं पाकिस्तान में था, दो तीन कंसल्टेंट से मैं मिला तो उन्होंने मुझे बोला कि north cyprus में जो है ना आ, बेहतर है, किसी ने बोला south cyprus बेहतर है, तो इस वजह से मैं भी कंफ्यूज था, बस आ गया मैं जो भी था। लेकिन जो north cyprus है वो ऐसा है कि वो तुर्किश रिपब्लिक ऑफ cyprus है। 1983 में वो रिपब्लिक ऑफ cyprus से जो है ना आ, आ, उसकी जंग के बाद सेपरेट हो गया था तुर्किश आर्मी से। तो सीन ये था कि यहाँ जो south cyprus है वो है यूरोपियन कंट्री और जो north cyprus है वो है एशियन तुर्किश कंट्री। तो जो north cyprus है वहाँ पे लीरा चलता है, आपकी अर्निंग लीरा में होगी, आपकी कॉलेज आपकी यूनिवर्सिटी की फ़ी यूरो में होगी और आपकी जो हाउस की रेंट होगी वो स्टर्लिंग पाउंड्स में होगी, ब्रिटिश पाउंड में, स्टर्लिंग में। ये है north cyprus. जब आप north cyprus आते हो एज अ स्टूडेंट, आप दूसरी कंट्रीज़ जा सकते हो, तुर्की जा सकते हो, उधर कंट्रीज़ जा सकते हो और south cyprus आप विज़िट पे नहीं आ सकते। बट अगर आप as a student South Cyprus visit आते हो, एज ए स्टूडेंट आप हो south cyprus में, तो आप north cyprus विजिट करने जा सकते हो 90 days. Sorry sorry North Cyprus हम कितने दिन रह सकते हैं? पंद्रह दिन एज ए स्टूडेंट। हाँ पंद्रह दिन, सॉरी पंद्रह दिन हम एज ए स्टूडेंट जब हम south cyprus आते हैं तो पंद्रह दिन हम north cyprus में रह सकते हैं। लेकिन अगर आप north cyprus आते हो एज ए स्टूडेंट, आप south cyprus नहीं आ सकते। ये उनकी पॉलिसीज़ हैं जो गवर्नमेंट की सेपरेशन के पहले हुई। तो आप north cyprus जो है ना विज़िट करने जा सकते थे थे अभी तक भी हैं, लेकिन सुनने में आया कि न्यू पॉलिसीज़ आ रही हैं इन फ्यूचर, ये जो है ना ये पॉलिसीज़ चेंज हो जाएंगी। मे बी south cyprus में जो स्टूडेंट्स आएंगे वो भी north cyprus नहीं जा पाएंगे। Let's see, अभी ये न्यूज़ सुनने में आई है लेकिन इसकी श्योरिटी नहीं है। आ, देखते हैं लॉकडाउन के बाद क्या होता है। सो, जब आप South Cyprus as a student आते हो तो आप एक यूरोपियन कंट्री में आते हो, यहाँ पे आपको हर चीज़ फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलता है। एज ए स्टूडेंट जहाँ पे भी जो अलाउड है स्टूडेंट डिस्काउंट वहाँ पे आपको मिलता है। लेकिन north cyprus में ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो अनडेवलप्ड कंट्री है, इवन के वो कंट्री भी काउंट नहीं होता बहुत सारी प्लेसेस पे।
और जो मोस्टली जो इंडियंस हैं वो north cyprus तुर्की की वीज़ा पे भी आ सकते हैं, जहाँ तक मैंने सुना है। और बहरहाल north cyprus जो है ना वो तुर्किश रिपब्लिक ऑफ cyprus है, वहाँ पे करेंसी लीरा चलती है और लीरा जो तुर्किश करेंसी है वही तर करेंसी वहाँ पे चलती है। आपकी अर्निंग लीरा में होगी और आपकी जो है ना जो आप यूटिलिटीज़ वगैरह पे करते हो वो भी लीरा में पे करते हो, आप जो ग्रोसरी पे पे करते हो वो भी लीरा पे करते हो, लेकिन जो वहाँ पे आप यूरो भी यूज़ कर सकते हो, डॉलर्स भी कर सकते हो, लेकिन जो आपकी यूनिवर्सिटी की फ़ी होगी वो यूरो में होगी। आपकी जो हाउस रेंट होगी वो मो, मोस्ट जो प्लेसेस हैं वहाँ पे जो है ना ब्रिटिश पाउंड है, स्टर्लिंग सॉरी। सो ये है north cyprus. और वहाँ पे बेसिकली अगर आप north cyprus आते हो एज ए स्टूडेंट तो आपको वहाँ पे बहुत सारी स्कॉलरशिप मिलती हैं। वहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी से बहुत सारी स्कॉलरशिप मिलती है। नियर ईस्ट यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप देती है, अमेरिकन गिरने यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप देती है फिफ्टी परसेंट। और वहाँ पे बसेस की जो है ना वो फ्री है, स्टूडेंट बसेस होती है यूनिवर्सिटी की, वो फ्री से आप यूज़ कर सकते हो सिटी में ही, कंट्री में ही। और वहाँ पे चार पांच सिटीज़ हैं, वो हो गया लेफ्कोशिया, गिरने, फामागुस्ता, लाप्ता, इस तरह की चार चार पांच सिटीज़ हैं। और ये था north cyprus. अब जो south cyprus है यहाँ पे सात आठ सिटीज़ हैं और ये south cyprus जो है वो सेवेंटी परसेंट आता है, सेवेंटी परसेंट south cyprus आता है, थर्टी परसेंट जो लैंड है वो north cyprus के अंडर में। तो south cyprus बेसिकली एक आइलैंड है, समुंदर के बीचों बीच आइलैंड है। इसका थर्टी परसेंट north cyprus के अंडर जाता है, सेवेंटी परसेंट south cyprus के अंडर आता है। और जो south cyprus है वहाँ पे यूनाइटेड आर्मी की वो भी है, यहाँ पे यूनाइटेड आर्मी भी है और ब्रिटिश आर्मी भी है यहाँ पे। और यहाँ पे जो है ना स्टूडेंट्स को बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी हैं, वो दूसरी European countries as a visit पे भी जा सकता है। और यहाँ पे लाइफ स्टाइल north cyprus से बेहतर है एज ए स्टूडेंट जब यहाँ पे लोग आते हैं। इस नॉलेज के बारे में किसी ने भी पहले ऐसी वीडियोस नहीं बनाई होंगी, ये मैं पहला ही हूँ जिसने ये वीडियो बनाई है। तो और जो चीज़ें हैं north cyprus में बता दिए, south cyprus में यूरो चलता है, ऑफ कोर्स यूरोपियन कंट्री है, ईयू कंट्री है। आपको यहाँ पे एक पिंक कार्ड मिलता है जो रेजिडेंट परमिट होता है एक साल का, उस पर आप यूरोपियन कंट्रीज विजिट पे जा सकते हो। और यहाँ पे south cyprus में आपको जॉब्स वगैरह भी बहुत मिल जाती हैं, north cyprus में इतनी नहीं है। north cyprus में लैंग्वेज बैरियर बहुत है, इंग्लिश वहाँ पे बिल्कुल नहीं चलती, इंग्लिश जो भी इंग्लिश लोगों से ही वो नफ़रत करते हैं तकरीबन। और south cyprus में यहाँ पे मेजोरिटी को इंग्लिश आती है, यहाँ पे आपको लैंग्वेज बैरियर नहीं होगा। आप इंग्लिश आपको यहाँ पे ग्रीक सीखने की ज़रूरत ही नहीं, इंग्लिश से ही काम चल जाता है। और south cyprus में ग्रीक चलती है, तुर्किश चलती है, इंग्लिश चलती है, और north cyprus में जस्ट तुर्किश ही चलती है।
और और बाकी सब यही बात जो भी मेरे जहन में सवाल आ रहे थे मैंने आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी। मैं ऐसी वीडियोस बनाता रहता हूँ, तो मेरे चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियोस दूसरी जो वीडियोस इसकी एंड पे जो अभी प्ले लिस्ट आई है उसकी वीडियोस देख लें। प्ले लिस्ट में बहुत सारी मैंने वीडियोस ऑलरेडी बनाई हुई हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं दूसरी वीडियो में। Stay home, stay safe, peace.